आप में से बहुत से लोगों के पास मैकबुक होगा या मैकबुक खरीदने की सोच रहे हो, तो मैकबुक के साथ एक इशू ये भी है कि आप मैकबुक से डायरेक्टली अपने कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते। जैसे आप विंडो में करते हैं कि CPU में आपने USB cable insert किया और दूसरा पोर्ट जो है आपने अपने एंड्रॉयड डिवाइस से कनेक्ट किया, तो वो विंडो जो है डिटेक्ट कर लेता है, लेकिन मैकबुक जो है वो डिटेक्ट नहीं करता ऐसा। अगर आप वही एप्पल का डिवाइस कोई कनेक्ट करोगे वायर के थ्रू तो वो डिटेक्ट कर लेगा, कोई भेदभाव नहीं करेगा एप्पल के साथ। लेकिन एंड्रॉइड कनेक्ट करोगे तो भेदभाव करता है, ये एंड्रॉइड है हम कैसे कनेक्ट करें, अपना स्टैंडर्ड जो है बनाए रखता है कुल मिला के। तो एंड्रॉइड को आप मैकबुक में कैसे कनेक्ट करोगे, इसी का सॉल्यूशन देने वाला हूं इस वीडियो में। दो तरीके बताऊंगा, एक वायर के थ्रू, एक Wireless. अगर आपको जानना है कि कैसे करते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो शुरू करते हैं वीडियो।
तो मैकबुक से एंड्रॉयड में फाइल ट्रांसफ़र करने के लिए आपको एक केबल की ज़रूरत होगी, जैसे कि मेरे पास है, जिसमें कि दूसरा जो पोर्ट है वो टाइप सी होना चाहिए, क्योंकि मैकबुक में जो है टाइप सी ही कनेक्टर आता है। और जो पहला पोर्ट है जो आपके मोबाइल में लगेगा वो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, क्योंकि मेरे मोबाइल में टाइप सी कनेक्ट हो जाता है, इसके लिए मैं मैकबुक के साथ जो केबल आता है वही यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके मोबाइल में माइक्रो USB है तो आप micro USB to type C connector use कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता क्या होता है तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मैकबुक में एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है Android File Transfer. यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस सॉफ्टवेयर का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है और अब इसको इंस्टॉल करते हैं। तो इंस्टॉल हो रहा है नाउ, इसको यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर देते हैं। आ चुका है यहाँ पर। अब हमें केबल कनेक्ट करना है। सो यहाँ पे कनेक्ट करने के बाद जैसे मैं इसे ओपन करूँगा और यहाँ से मैं इसको अलाउ कर देना है, फाइल ट्रांसफ़र अलाउ कर दिया मैंने। जैसे अलाउ करेंगे तो मैकबुक में जो है डिटेक्ट कर लेता है। यहाँ पे ओपन हो रहा है, अब इसे ओपन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मेरा फाइल है वो आ चुका है, जो कि एंड्रॉयड का है। यहाँ में इंटरनल स्टोरेज ये है और SD card ये है। तो मैं आपको कुछ फाइल ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। जैसे सैंडिस्क से मैं कोई एक डॉक्यूमेंट ये है, इसको मैं यहाँ पे सेंड करता हूँ। तो ट्रांसफ़र करने में बहुत ही कम टाइम लेता है अगर आप एंड्रॉयड से मैकबुक में ट्रांसफ़र करते हो या मैकबुक से एंड्रॉयड में। तो अभी मैंने जैसे आपको एंड्रॉयड से मैकबुक में फाइल ट्रांसफ़र करके दिखाया है, वैसे ही मैं आपको अब मैकबुक से एंड्रॉयड में फाइल कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। मैंने यहाँ से कोई फाइल ओपन किया, एडिट वाला फोल्डर ओपन किया, जैसे ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, यहाँ से मैं डायरेक्टली यहाँ पे डालूंगा तो ये फाइल जो है ट्रांसफ़र हो जाएगा ऑटोमेटिक। 36 MB है, जो कि आप लोग देख सकते हो बहुत ही जल्दी ट्रांसफ़र कर देता है ये। अब मैं आपको यहाँ पे खोल के दिखाता हूँ।
तो दोनों जो है सेम वीडियो ही है, जो कि आप लोग यहाँ से देख सकते हो। तो ये तो हो गया आप कैसे केबल के थ्रू मैकबुक से एंड्रॉयड में या एंड्रॉयड से मैकबुक में फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग कैसे Wireless file transfer कर सकते हो अपने मैकबुक से एंड्रॉयड में या एंड्रॉयड से अपने मैकबुक में। इसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन की जरूरत होगी जिसका नाम है AirDroid, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये आपको मैं डायरेक्टली बता देता हूँ कि कैसे डाउनलोड करना है। सर्च मारना है नेट पे AirDroid, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद नीचे आ जाना है और यहाँ पे मैक OS पे क्लिक कर देना है, जो कि मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए डाउनलोड हो जाएगा। Now same Android में भी करना है, AirDroid पे क्लिक करना है सर्च मार के, एंड यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन दे रहा है, यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। तो जब तक यहाँ मोबाइल में इंस्टॉल हो रहा है तब तक यहाँ पे सिस्टम में भी इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है मैकबुक में और यहाँ पे मैंने यहाँ पे सेंड कर दिया, ये इंस्टॉल हो चुका है। अब इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे साइन इन करना है, क्योंकि मैंने पहले से ही साइन इन कर रखा है तो ये डिटेक्ट कर ले रहा है। और सेम यहाँ भी मोबाइल में भी साइन इन करना है। अगर आपका साइन इन नहीं होता है तो आपको एक आईडी क्रिएट करना पड़ेगा AirDroid पे, जो कि बहुत ईजी है। आप चाहे तो गूगल से भी साइन इन कर सकते हो। यहाँ पे जैसे मैं गूगल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से डिटेक्ट कर लेगा, क्योंकि मैंने पहले आईडी बना रखा है। आपको भी सिंपल आईडी बनाना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सो कंटिन्यू एंड यहाँ से इसको अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर आ गए हम। अब ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर मोबाइल में ट्रांसफ़र पे क्लिक करने के बाद my device पे जाएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे Vikram Sharma मैकबुक एयर लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ से कोई भी फाइल मुझे अगर एंड्रॉयड से मैकबुक में ट्रांसफ़र करना है तो जैसे हम व्हाट्सएप में यूज करते हैं वैसे ही यहाँ भी हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ भी क्लिक कर देते हैं, ठीक है। मैंने ये कुछ फाइल ट्रांसफ़र करके चेक किया था कि कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, क्योंकि ये Wireless Transfer है तो ये आपके नेटवर्क स्पीड पे भी डिपेंड करता है। छोटा फाइल ट्रांसफ़र करके देखते हैं कितना टाइम लेता है। एक छोटा सा फोटो ट्रांसफ़र करेंगे फाइल से। यहाँ पे TA में ट्रांसफ़र करता हूँ और यहाँ पर आ चुका है, देख सकते हैं आप लोग। मैंने मोबाइल से ट्रांसफ़र किया और यहाँ पर आ चुका है। और मान लो कि मैं यहाँ से कोई छोटा सा वीडियो ही ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ तो सैम्पल वीडियो लेते हैं।
और यहाँ पे डायरेक्टली ड्रॉप कर देंगे। ड्रॉप करते ही यहाँ पे कनेक्टिंग टू डिवाइस आ रहा है और यहाँ पर मैं आ गया। तो देख सकते हो आप लोग ये मैकबुक से ट्रांसफ़र कर रहा है और स्पीड यहाँ पे 2 Mbps दिखा रहा है। तो जब भी आपको मैकबुक एयर से अपने एंड्रॉयड में या एंड्रॉयड से मैकबुक एयर में वायरलेसली फाइल ट्रांसफ़र करना हो तो आप ये प्रीफर करें कि दोनों जो डिवाइस हैं एक ही वाईफाई से कनेक्टेड हो, ताकि जो स्पीड है वो अच्छा आए। तो मैं एक ही जो वाईफाई है उससे कनेक्टेड हूँ, इसकी वजह से ये जो फाइल ट्रांसफ़र है बहुत जल्दी हो गया है। तो यहाँ पर आपने देखा कि मैकबुक एयर से कैसे आप लोग एंड्रॉयड या एंड्रॉयड से कैसे आप मैकबुक एयर में फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हो वायरलेस या वायर से। तो आज की वीडियो में बस नहीं, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए अगर नए हो और ऐसी वीडियो आगे देखना है तो चैनल को Subscribe कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।